जय श्री राधा रानी सरकार की जय, श्री कृष्ण भगवान की जय, श्रीमद् भागवत महापुराण की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं श्रीमद् भागवत महापुराण के ग्यारहवें स्कंध के छठे अध्याय की परम पावन कथा। इस अध्याय का नाम है देवताओं की भगवान से स्वधाम सिधारने के लिए प्रार्थना। बोल श्री राधा कृष्ण भगवान की जय, बोल श्रीमद् भागवत महापुराण की जय। श्री शुकदेव जी महाराज राजा परीक्षित से आगे की श्रीमद् भागवत महापुराण की कथा का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं कि हे राजा परीक्षित, जब देवऋषि नारद वसुदेव जी को उपदेश देकर चले गए, तब अपने पुत्र सनकादिकों, देवताओं और प्रजापतियों के साथ ब्रह्मा जी, भूतगणों के साथ सर्वेश्वर महादेव जी और मरुदगणों के साथ देवराज इंद्र द्वारिका नगरी में आए हैं। साथ ही सभी आदित्यगण, आठों वसु, अश्विनी कुमार, ऋभु, अंगिरा के वंशज ऋषि, ग्यारह रुद्र, विश्वे देव, साध्यगण, गंधर्व, अप्सराएं, नाग, सिद्ध, चारण, गुहाक, ऋषि, पितर, विद्याधर और किन्नर भी वहीं पहुंचे हैं। इन लोगों के आगमन का ये उद्देश्य था कि मनुष्य का सा मनोहर वेश धारण करने वाले और अपने श्री श्याम सुंदर विग्रह से सभी लोगों को अपनी ओर खींच कर रमा लेने वाले भगवान श्री कृष्ण का हम सभी दर्शन करें। द्वारिकापुरी सब प्रकार की संपत्ति और ऐश्वर्यों से समृद्ध तथा अलौकिक दीप्ति से देदीप्यमान हो रही थी। वहां आकर उन लोगों ने अनूठी छवि से युक्त भगवान श्री कृष्ण के दर्शन किए हैं। भगवान की रूप माधुरी का निर्निमेष नयनों से पान करने पर भी उनके नेत्र तृप्त नहीं होते थे। सब लोगों ने स्वर्ग के उद्यान, नंदनवन, चैत्ररथ आदि के दिव्य पुष्पों से आज भगवान श्री कृष्ण जी का पूजन किया है। जगदीश्वर भगवान श्री कृष्ण जी को सुंदर पुष्पों से ढक दिया है। आज सब देवताओं ने भगवान की सुंदर प्रार्थना की है। सब कहने लगे हैं कि हे प्रभु, आप सबके स्वामी हैं। आपके ही द्वारा तीनों लोकों की उत्पत्ति, पालन और संहार होता है। आप अपने भक्तों पर कृपा करते हैं। आपने हम सब पर कृपा करने के लिए ये अवतार धारण किया था। आपने जितने भी अवतार ग्रहण किए हैं उन सब का उद्देश्य केवल यही है कि अपने भक्तों पर कृपा हो जाए। आप सब अवतार इसीलिए धारण करते हैं कि मनुष्य के ऊपर आपकी कृपा हो जाए और हम सभी देवताओं के सभी कार्य सिद्ध हो जाएं। सभी भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं। इसके पश्चात भगवान शिव शंकर भोलेनाथ जी ने भी भगवान की बड़ी सुंदर स्तुति की है और ब्रह्मा जी ने भी भगवान की बड़ी सुंदर स्तुति की है। और भगवान से ब्रह्मा जी आज कहने लगे हैं कि हे प्रभु, कलयुग में जो साधु स्वभाव मनुष्य आपकी इन लीलाओं को, इन कथाओं को सुनेंगे या पढ़ेंगे, वे आसानी से ही इस भव सागर से पार हो जाएंगे। हे प्रभु, आपको यदुवंश में अवतार ग्रहण किए 125 वर्ष बीत गए हैं। हे सर्वाधार, अब हम लोगों का ऐसा कोई काम बाकी नहीं है जिसे पूर्ण करने के लिए आपके यहाँ रहने की आवश्यकता हो। ब्राह्मणों के शाप के कारण आपका यह कुल भी एक प्रकार से नष्ट ही हो चुका है। इसलिए हे वैकुंठनाथ, यदि आप उचित समझें तो अपने परम धाम में पधारिए और अपने सेवक हम लोकपालों का तथा हमारे लोकों का पालन पोषण कीजिए। भगवान श्री कृष्ण जी कहने लगे हैं कि हे ब्रह्मा जी, आप जैसा कहते हैं मैं पहले से ही वैसा निश्चय कर चुका हूँ। मैंने आप लोगों का सब काम पूरा करके पृथ्वी का भार उतार दिया, परंतु अभी एक काम बाकी है। वह यह है कि यदुवंशी बल, विक्रम, वीरता, शूरता और धन संपत्ति से उन्मत्त हो रहे हैं। ये सारी पृथ्वी को ग्रस लेने पर तुले हुए हैं। इन्हें मैंने ठीक वैसे ही रोक रखा है जैसे समुद्र को उसके तट की भूमि। यदि मैं इन घमंडी यदुवंशियों का यह विशाल वंश नष्ट किए बिना ही चला जाऊंगा तो ये सब मर्यादा का उल्लंघन करके सारे लोगों का संहार कर डालेंगे। हे निष्पाप ब्रह्मा जी, अब ब्राह्मणों के शाप से इस वंश का नाश प्रारंभ हो चुका है। इसका अंत हो जाने पर मैं आपके धाम में होकर जाऊंगा। इतनी कथा सुनाकर श्री शुकदेव जी महाराज कहने लगे हैं कि हे राजा परीक्षित, अखिल लोक लोकाधिपति भगवान श्री कृष्ण जी ने इस प्रकार कहा है। तब ब्रह्मा जी ने उन्हें प्रणाम किया है और देवताओं के साथ वे अपने धाम को चले गए हैं। उनके जाते ही द्वारिकापुरी में बड़े बड़े अपशकुन, बड़े बड़े उत्पात उठ खड़े हुए। उन्हें देखकर यदुवंश के बड़े बूढ़े भगवान श्री कृष्ण के पास आए हैं। भगवान श्री कृष्ण ने उनसे ये बात कही है। भगवान श्री कृष्ण जी कहने लगे हैं कि हे गुरुजनों, आजकल द्वारिका में जिधर देखिए उधर ही बड़े बड़े अपशकुन और उत्पात हो रहे हैं। आप सब लोग जानते हैं कि ब्राह्मणों ने हमारे वंश को ऐसा शाप दे दिया है जिसे टाल सकना बहुत ही कठिन है। मेरा ऐसा विचार है कि यदि हम लोग अपने प्राणों की रक्षा चाहते हों तो हमें यहाँ नहीं रहना चाहिए। अब विलंब करने की आवश्यकता नहीं है। हम लोग आज ही परम पवित्र प्रभास क्षेत्र के लिए निकल पड़े। प्रभास क्षेत्र की महिमा बहुत प्रसिद्ध है। जिस समय दक्ष प्रजापति के शाप से चंद्रमा को राजक्षमा का रोग हो गया था। उस समय उन्होंने प्रभास क्षेत्र में जाकर स्नान किया और वे तत्क्षण उस पापजन्य रोग से छूट गए। साथ ही उन्हें कलाओं की भी अभिवृद्धि प्राप्त हो गई। हम लोग भी प्रभास क्षेत्र में चलकर स्नान करेंगे, देवताओं और पितरों का तर्पण करेंगे और साथ ही अनेकों गुण वाले पकवान तैयार करके श्रेष्ठ ब्राह्मणों को भोजन करवाएंगे। वहां हम लोग उन सतपात्र ब्राह्मणों को पूरी श्रद्धा भावना से बड़ी बड़ी दान दक्षिणा देंगे और इस प्रकार उनके द्वारा अपने बड़े बड़े संकटों को वैसे ही पार कर जाएंगे जैसे कोई जहाज के द्वारा समुद्र को पार कर जाता है। श्री शुकदेव जी महाराज कहने लगे हैं कि हे राजा परीक्षित, जब भगवान श्री कृष्ण जी ने इस प्रकार आज्ञा दी तब यदुवंशियों ने एक मत से प्रभास क्षेत्र में जाने का निश्चय किया है और सब अपने अपने रथ को सजाने लगे हैं। हे राजा परीक्षित, उद्धव जी भगवान श्री कृष्ण के बड़े प्रेमी और सेवक थे। उन्होंने जब यदुवंशियों की ऐसी यात्रा की तैयारी करते देखा, भगवान की आज्ञा सुनी और अत्यंत घोर अपशकुन देखे, तब उद्धव जी महाराज भगवान के चरणों में आए हैं, भगवान श्री कृष्ण के पास एकांत स्थान में आए हैं, भगवान के चरणों पर अपना सिर रखकर प्रणाम किया है और हाथ जोड़कर भगवान जी से प्रार्थना करने लगे हैं। उद्धव जी महाराज जी ने कहा है कि हे योगेश्वर, आप देवाधिदेवों के भी अधीश्वर हैं। आपकी लीलाओं के श्रवण कीर्तन से हर जीव पवित्र हो जाता है। आप सर्वशक्तिमान परमेश्वर हैं। आप चाहते तो ब्राह्मणों के शाप को मिटा सकते थे, परंतु आपने वैसे किया नहीं। इससे मैं ये समझ गया कि अब आप यदुवंश का संहार करके इसे समेट कर अवश्य ही इस लोक का परित्याग कर देंगे। परंतु घुंघराली अलकों वाले श्री श्याम सुंदर भगवान जी, मैं आधे क्षण के लिए भी आपके चरण कमलों के त्याग की बात सोच भी नहीं सकता। मेरे जीवन सर्वस्व, मेरे स्वामी, मेरे ठाकुर, आप मुझे भी अपने धाम में ले चलिए। हे प्यारे श्री कृष्ण, आपकी एक एक लीला मनुष्यों के लिए परम मंगलमयी और कानों के लिए अमृत स्वरूप है, जिसे एक बार उस रस का चस्का लग जाता है उसके मन में फिर किसी दूसरी वस्तु के लिए लालसा रह ही नहीं सकती। हे प्रभु, हम तो उठते बैठते, सोते जागते, घूमते फिरते आपके साथ रहे हैं। हमने आपके साथ स्नान किया, खेल खेले हैं, भोजन किया है, कहाँ तक गिनाएं, हमारी एक एक चेष्टा आपके साथ होती रही। आप हमारे प्रियतम हैं और तो और आप हमारी आत्मा हैं। ऐसी स्थिति में हम आपके प्रेमी भक्त आपको कैसे छोड़ सकते हैं। हमने आपकी धारण की हुई माला पहनी, आपके लगाए हुए चंदन लगाए, आपके उतारे हुए वस्त्र पहने और आपके धारण किए हुए गहनों से अपने आप को सजाते रहे। हम आपकी जूठन खाने वाले सेवक हैं, इसलिए हमें आपकी माया का डर नहीं है। हमें केवल इतना डर है कि आपसे हमारा वियोग ना हो जाए। हे प्रभु, हम आपके चरणों के दास हैं। हम लोग तो कर्म मार्ग में ही भ्रम भटक रहे हैं, परंतु इतना निश्चित है कि हम आपके भक्तजनों के साथ आपके गुणों और लीलाओं की चर्चा करेंगे तथा मनुष्य की सी लीला करते हुए आपने जो कुछ किया या कहा है उसका स्मरण और कीर्तन करते रहेंगे। साथ ही आपकी चाल ढाल, मुस्कान, चितवन और हास परिहास की स्मृति में तल्लीन हो जाएंगे। केवल इसी से हम आपकी इस दुस्तर माया को पार कर लेंगे। इसलिए हमें माया से पार जाने की नहीं, आपके विरह की चिंता सता रही है। आप हमें छोड़िए नहीं हे प्रभु, आप हमें भी अपने साथ ले चलिए। इतनी कथा सुनाकर श्री शुकदेव जी महाराज कहने लगे हैं कि हे राजा परीक्षित, आज उद्धव जी महाराज अपनी आंखों से झरझर आंसू बहाकर भगवान श्री कृष्ण जी से प्रार्थना कर रहे हैं कि वे उन्हें भी अपने साथ ले जाएं। हे राजा परीक्षित, जब उद्धव जी ने देवकी नंदन भगवान श्री कृष्ण जी से इस प्रकार प्रार्थना की है, तब उन्होंने अपने अनन्य प्रेमी सखा और सेवक उद्धव जी से कहा है। तो यहीं पर आज की इस कथा का विश्राम होता है। उद्धव जी महाराज जी को भगवान श्री कृष्ण ने क्या उपदेश दिया है वो आप अगले अध्याय की कथा में सुन पाएंगे। तो Mandir Shri Bansi Wale Mahatma YouTube चैनल की ओर से आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की श्रीमद् भागवत महापुराण की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे, इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की जय, श्री कृष्ण भगवान की जय, श्रीमद् भागवत महापुराण की जय, श्री शुकदेव जी महाराज की जय। जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।